दोस्तों कैसे हो आप सब? उम्मीद है सभी लोग बढ़िया होंगे। और अभी आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर tvs Jupiter 125, ये मिड वेरिएंट है। एक्चुअली इसमें तीन वेरिएंट आपको देखने को मिल जाएंगे। जो स्मार्ट एक्स कनेक्ट वाला है वो सबसे टॉप वेरिएंट है और ये मिड वाला वेरिएंट है, डिस्क वाला वेरिएंट है। तो इस वेरिएंट में आपको क्या कुछ मिलता है उसकी बात कर लेते हैं, क्योंकि जो Jupiter 125 है उसमें आपको मल्टीपल कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे और साथ में वेरिएंट भी आपको कई सारे देखने को मिल जाएंगे। इसकी एक्स शोरूम प्राइस जाती है करीब 91,000 के आसपास, ऑन रोड जाता है 1,10,000 के आसपास। 1,10,000 में आपको क्या कुछ मिलता है इस स्कूटर में, चलिए देख लेते हैं। अगर फ्रंट इसका देखोगे यहाँ पे देखिए कुछ ऐसा आपको मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा शार्प यहाँ पे वाइजर देखने को मिलेगा, एक छोटा सा वाइजर देखने को मिलेगा, क्रोम गार्निश आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। एलईडी टेक की यहाँ पे बैजिंग मेंशन है, तो भाई ये जो लाइट आपको मिल रही है वो फुल्ली एलईडी वाली मिल रही है और स्प्लिट में मिल रही है, आप देख सकते हो। इसकी हेडलाइट की आपको विजिबिलिटी मैं दिखा देता हूँ कि आप स्कूटर को ऑन करोगे तो हेडलाइट की विजिबिलिटी कैसी होगी और टेल लाइट इसका कैसे आएगा। तो चलिए स्कूटर को ऑन कर लेते हैं। ये देखिए, तो भाई जो स्टार्ट होती है बहुत ज़्यादा साइलेंट बेस पे स्टार्ट होती है। और यहाँ पे देखिए जो फ्रंट वाली विजिबिलिटी है एलईडी वाली हेडलाइट की, वो कुछ ऐसी आपको मिलेगी। और जो पीछे की टेल लाइट जल रही है भाई, ये देखिए ये एलईडी में है, लेकिन इंडिकेटर आपको हालोजन में मिलेंगे। और इसकी विजिबिलिटी आप चेकआउट कर लो कितना ज़्यादा प्यारा है। बाकी इंडिकेटर में जला के दिखा देता हूँ, ये देखिए तो कुछ ऐसा आएगा, ये देखिए। तो लुक की बात करें यार, तो लुक में Jupiter 125 में आपको कोई भी कमी नज़र नहीं आएगी। तो इसका जो फ्रंट लुक है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव लुक है, देखने में काफ़ी ज़्यादा बल्कि आता है लुक। यहाँ पे देखोगे तो आपको डीआरएल मिल जाएंगे दोनों साइड में, जिसकी विजिबिलिटी कुछ ऐसी आपको मिलने वाली है। और यहाँ पे आपको टीवीएस का लोगो देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे आपका नंबर प्लेट फिटमेंट होगा, वो आप देख पा रहे होगे। फ्रंट फेंडर आपको बॉडी कलर से मैच करेगा, ये देखिए। इस साइड में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे, आप देख पा रहे होगे। डायमंड कट आपको व्हील्स देखने को मिल जाएंगे और 90 बाई 90 सेक्शन का टायर मिलेगा। 12 इंच के आपको व्हील्स आगे और पीछे दोनों में देखने को मिल जाएंगे। बाकी यहाँ पे क्रोम फिनिशिंग दी गई है। तो स्कूटर का जो लुक है ना फ्रंट से, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसके बाद साइड लुक की बात करते हैं तो कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। सात सौ पैंसठ एम एम की सीट हाइट है और सीट की जो कुशन है वो भी ठीक ठाक है। और इसके बाद जो आ, सीट पे अगर आप बैठोगे तो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल तरीके से बैठ पाओगे। सिंगल पीस आपको सीट मिलती है। सीट कुछ ऐसे, ये देखिए। इसके अंदर की जो फॉर्म है वो बहुत बढ़िया है। पीछे में आपको सिंगल पीस ग्रेब हैंडल देखने को मिल जाएंगे और ये भी आपको बॉडी कलर से मैच देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद इस साइड में देखोगे Jupiter 125 का आपको थ्री डी में लोगो देखने को मिलेगा और क्रोम फिनिशिंग यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। और क्रोम फिनिशिंग आप देख पा रहे होगे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। इसके बाद सिंगल एग्जॉस्ट है, एग्जॉस्ट पे आपको क्रोम का मफलर देखने को मिलेगा। और ये देखिए तो यहाँ पे फैन है। तो भाई एयर कूल्ड इंजन के साथ आता है। एक सौ चौबीस दशमलव सात सीसी का इसमें इंजन मिलता है। Air cooled single cylinder four stroke, और जिसकी जो पावर है 8.15 पी एस की है। जो आरपीएम आपको मिलती है 6500 आरपीएम मिलता है। और जो इसका टॉर्क है 10.5 एनएम का मिलता है, वो मिलता है आपको 500 आरपीएम पे। तो यहाँ पे जो इसका टॉर्क है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिलता है आपको, और पावर तो भाई स्कूटर में इतनी ही होती है। स्कूटर में यहाँ पे देखोगे अगर आप फ्रंट व्हील में तो आपको डिस्क ब्रेक मिलेगा, 220 mm का यहाँ पे डिस्क ब्रेक आपको मिल जाता है और ये पेटल डिस्क ब्रेक मिलती है, तो देखने में यार काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। ग्राउंड क्लियरेंस आपको 163 mm का मिलेगा, साइड स्टैंड मिलेगा, मेन स्टैंड मिलेगा। और पीछे वाला अगर आप यहाँ पे व्हील्स देखोगे तो ये भी आपको 90 बाई 90 सेक्शन का मिलेगा और यहाँ पे आपको 12 इंच के व्हील्स मिल जाएंगे। बाकी पीछे में आपको मोनो ट्यूब सस्पेंशन मिलता है, थ्री स्टेप एडजस्टेबल है, तो आप इसे एडजस्ट कर पाओगे। बाकी यहाँ पे देखिए तो आपको किक स्टार्ट का ऑप्शन दिया जा रहा है। इसके बाद जो फुट पैक्स हैं ये देखिए कितना ज़्यादा प्रीमियम है, ये पिलियन के लिए है। और यहाँ पे देखिए ओवरऑल लुक कुछ ऐसा आपको मिलेगा। सीट कंफर्ट की बात करें तो ये देखिए आपको लेग स्पेस जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिलता है इस स्कूटर में, और जब आप इस पर बैठोगे तो लेग स्पेस आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिलेगा। हैंडल बार आपको ठीक ठाक मिलता है। यहाँ पे देखिए इंस्ट्रूमेंट कंसोल के ऊपर आपको क्रोम की गार्निश देखने को मिलेगी और जो रियर व्यू मिरर है कुछ ऐसा आपको मिलेगा। इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको सेमी डिजिटल मिलता है, जिसमें आपको यहाँ पे स्पीडोमीटर शो करेगा, टीवीएस का यहाँ पे आपको लोगो शो करेगा, इंजन का यहाँ पे चेक लाइट मिलेगा, फ्यूल का लोगो मिलेगा और इको मोड आपको यहाँ पे मिल जाएगा। फ्यूल इकोनॉमी शो करेगा, I F E मिल जाएगा, टोटल किलोमीटर ऑडोमीटर की डिटेल। इसके बाद बटन मिलते हैं दो, अगर आप इसे दबाते हो तो देखो ए एफ ई कितने किलोमीटर की है, timing, trip A, trip B, ये सारी डिटेल आप यहाँ पे चेकआउट कर पाओगे। यानी इसमें तीन ट्रिप मीटर आपको मिलते हैं, trip A, trip B, trip F. तो ये सिलेक्ट करने के लिए है और ये आपको मोड और सिलेक्ट दो बटन मिलते हैं, जिससे आप ट्रिप मीटर वगैरह डिटेल को रीसेट कर पाओगे और टाइमिंग वगैरह को आप सेट कर सकते हो। यहाँ पे आई थ्री एस की स्विच मिल जाती है। अब ये स्विच क्या काम करती है कि जैसे आप कहीं रेड लाइट वगैरह पे खड़े हो तो ये ऑटोमेटिक स्कूटर जो है बंद हो जाएगा, और जैसे ही आप यहाँ पे इसे दबाओगे तो ये ऑटोमेटिक जो है स्कूटर चालू हो जाएगा। तो ये फ्यूल की सेविंग करता है, जिससे आपको थोड़ा सा माइलेज और भी कंफर्ट तरीके से, बढ़िया तरीके से निकल के आता है। ये पावर स्टार्ट का बटन मिल जाएगा। यहाँ पे हाई बीम लो बीम है, ये देखिए। इसके बाद यहाँ पे इंडिकेटर के बटन और ये हॉर्न, हॉर्न भी अपने हिसाब से ठीक ठाक ही है भाई। इसके बाद यहाँ पे देखिए तो आपको एक चार्जर सपोर्ट करता है, तो आप डाटा केबल वगैरह लगा के चार्ज भी कर पाओगे। यहाँ पे एक पॉकेट मिल जाता है, थोड़े बहुत सामान आप यहाँ पे रख सकते हैं। यहाँ पे चार्जर पे मोबाइल लगा के मोबाइल भी यहाँ पे आप रख पाओगे, तो थोड़ा सा कंफर्ट रहेगा, अच्छा रहेगा। यहाँ पे से आप फ्यूल भरा सकते हो, तो ये एक्सटर्नल फ्यूल फिलिंग की सुविधा है, काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे ई ट्वेंटी की आपको बैजिंग मेंशन देखने को मिल जाती है और यहाँ पे कैरी हुक आपको मिल जाएगा, तो थैला वगैरह आप लटका सकते हो। भाई जो की मिलती है आपको ऐसी की मिलेगी, नॉर्मल सी है, काफ़ी ज़्यादा बड़ी की मिलती है और यहाँ से एक ही की से आप कई सारी चीज़ें ऑपरेट कर सकते हो। चलिए मैं अंडर स्टोरेज दिखा देता हूँ, सीट का अंडर स्टोरेज कितना है।
अब देखो अगर बूट स्पेस देखते हैं तो यहाँ पे देखिए सबसे ज़्यादा बूट स्पेस आपको मिलता है Jupiter 125 में, और इतना बूट स्पेस आपको कहीं नहीं मिलता। 33 लीटर की मिलती है। और यहाँ पे देखिए कितना ज़्यादा स्पेस है भाई। तो ये लेडी फुटर्स वगैरह रखा हुआ है, ये भी इंस्टॉल होगा एक्सेसरीज के तौर पे, सर्विस बुक वगैरह है। और यहाँ पे देखिए तो आप हेलमेट रख लो डबल, और भी बहुत सारे सामान रख लो। कुल मिला के कहीं आप जा रहे हो ना तो आप टोटल यहाँ पे पैकेज रख सकते हो, अपना एक लगेज भी डाल सकते हो, इतना स्पेस यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो Jupiter 125 में आपको बहुत बढ़िया स्पेस देखने को मिलता है। और अगर माइलेज की बात करें ना तो 57 कंपनी क्लेम करती है, लेकिन अप्रोक्सीमेट ये आपको माइलेज प्रोवाइड कर देगा 50 के एम के आसपास। 50 के एम की माइलेज मिल जाएगी, एक कंफर्ट आपको स्कूटर मिल जाएगा और बूट स्पेस आपको बढ़िया मिलता है। प्राइजिंग तो भाई मैंने आपको बता दी, एक लाख दस हज़ार ऑन रोड जाती है। बाकी हो सकता है आप अगर वीडियो के रेफरेंस से आते हो, शोरूम पे विजिट करते हो, ओखला फेस वन में अहिंसा टीवीएस शोरूम है, हो सकता है थोड़ा बहुत आपको डिस्काउंट भी ऑफर कर दिया जाए। आपको ये बोलना पड़ेगा कि मैंने ये video universal bike knowledge channel पे देखा था। बाकी आपको वीडियो कैसे लगी, ये आपको स्कूटर कैसा लगा, कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करना। अगर वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा लगा हो, स्कूटर में आपको कुछ भी पसंद आया हो, वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर भाई नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आगे आपको और भी ऐसे कंटेंट देखने को मिलते रहेंगे। Thanks for watching.